दोस्तों तब कैसा होता जब आपके पास हावा में उड़ने के लिए कोई अंतर होता बिल्कुल फिल्मों में दिखाए जाने बाले आईरोन मैन या फिर आइन न किसी सुपर हीरो के जैसा सेकड़ों सालों से साइन्स फिक्सन मूबीज में सूपर हिरोज को हावा में उड़ते हुए दिखाया जाता रहा है पर यहाँ 1960 से बहुत ही ज़्यादा व्यापक हो गया है वेग्यानिकों ने ऐसे ही एक सूट का निर्मान कर लिया है इसमें इंदन के रुप में तरल अथवा गयस का उपयोग किया जाता है अभी जटपैक के कुछ लिमिटेशन्स है जैसे की ज़्यादा इंदन अपने साथ नहीं रखा जा सकता है इत्यादी जिसके कारण से यह बहुत ही कम समय तो कुरान भर पाता है इसलिए इसका उपयोग अभी सिर्फ इस्टन्ट के लिए किया जाता है एस्टोनोट इसका उपयोग करते हैं जेट बेंट को पहली बार 1969 में उड़ाया गया था इसकी अधिक्तम स्पीट 80 मिल परती घंटा है मार्टिन एरक्राफ कमपनी द्वारा पनाया गया इस जेट बेंट का वजा करीब 200 किलोग्राम है यह 24 किलोमेटर परती घंटे की रफ्तार से भाग सकता है इसमें पिस्टन इंजन का उपयोग किया गया है यह 3000 फ्याट तक जा सकता है यह अधिक्तम 30-45 मिल तक उनान भर सकता है अर्डिनी एरक्राफ्ट कम्पनी दोहरा बनाएगे इस जेट पैक की कीमत करीद 2 लाक यूएस डोलर रखा गया है